Hey guys, welcome back to in my channel. तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि फेस में आई नोज़ कैसे मेज़र किया जाता है। तो आपको जिस पिक को ड्रॉ करना हो तो उसका जो आई है तो उसको अपने स्केल से उसको कित, कितना सेंटीमीटर है वो आपको अच्छे से मेज़र कर लेना है और उतना ही जूम करना है उस इमेज को जितना बड़ा आपको ड्रॉ करना है अपने पेज पे, तो उसी के हिसाब से आपको ड्रॉ करना है। तो पहले आप अपना पेज को मेज़र कर लें कि कितना बड़ा है और कितने उसके हिसाब से ही आप मेज़र करें आई को कि कितना कितना से कितना दूर तक ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे मैंने जो आई मेज़र किया है वो दो सेंटीमीटर आई है, तो मैं दो सेंटीमीटर का लाइन टान लूँगा। तो इसी तरह आपको आई मेज़र कर लेना है, नोज़ मेज़र कर लेना है, आईब्रोज़ मेज़र कर लेना है और नोज़, सब कुछ आपको मेज़र कर लेना है ड्रॉ करने से पहले। उससे क्या होगा, आपका एक्यूरेट ड्रॉ होगा और कोई भी गलती नहीं होगा। तो जैसे हम आई मेज़र कर लिए, पहला आई है टू सेंटीमीटर का, तो हम दो सेंटीमीटर का यहाँ से यहाँ लाइन टान दिए और उसके बाद हम उसके अंदर आई ड्रॉ कर लेंगे और आई ड्रॉ करने के बाद हम नोज़ को मेज़र करेंगे। तो यहाँ हमारा पहला आई ड्रॉ हो चुका है। तो अब हम नोज़ को मेज़र करेंगे कितना सेंटीमीटर नोज़ है। तो जहाँ पे आई ख़त्म हो रहा है वहीं से आपको नोज़ मेज़र करना है। तो मैं नोज़ मेज़र कर चुका हूँ, चार सेंटीमीटर के थोड़ा सा छोटा है नोज़, तो हम चार सेंटीमीटर से थोड़ा सा छोटा लाइन टान लेंगे। तो ये हो गया है लाइन और अब इसके अंदर हम नोज़ ड्रॉ करेंगे। तो ये हम ये हम नोज़ का जो लंबाई है वो हमें पता चल गया। तो अब हम इस नोज़ को पहले अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद जब हम सेकेंड I start करेंगे तो फिर हम वो भी मेज़र करेंगे। तो फर्स्ट आई हम लोग का बन चुका है, तो मैं आईब्रोज़ भी बना लेता हूँ उसी के हिसाब से। तो आईब्रोज़ बनाना बहुत ही ईजी है, उतना हार्ड नहीं है। तो आईब्रोज़ में आप देख लीजिएगा आईब्रोज़। तो अब सेकंड आई बनाएंगे हम लोग। तो सेकंड आई को पहले अब हम लोग मेज़र कर लेंगे कि कैसे करना है। तो ये सेकंड आई हमारा टू सेंटीमीटर के से थोड़ा सा बड़ा है, तो हम टू सेंटीमीटर ले लेंगे नोज़ के पास से। तो कहाँ से लेना है, तो पहले हम डिस्टेंस मेज़र कर लेंगे कि फर्स्ट आई से सेकंड आई का डिस्टेंस कितना है, ठीक है। तो जैसे अभी हम नोज़ के सामने से उसको मेज़र कर ले रहे हैं, तो ये फर्स्ट आई से फर्स्ट आई से second eye two cent two centimetre का गैप है दोनों के बीच में, तो वहाँ से भी टू सेंटीमीटर ले लेंगे जहाँ से हमें ड्रॉ करना है। तो टू सेंटीमीटर पे मार्क कर दिए और सेकंड आई भी है टू सेंटीमीटर का, तो अब सेकंड आई ड्रॉ कर लेंगे उसके अंदर में।
तो ये कंप्लीट हो चुका है हमारा आई। अब हम ड्रॉ करेंगे आईब्रोज़। तो आईब्रोज़ बनाना बहुत ही ईजी है, कुछ नहीं, बस स्ट्रेट लाइन टानना है, वो आईब्रोज़ आप लोग बना लेंगे। तो इसके बाद हम ड्रॉ करेंगे फेस का आउटलाइन। तो फेस का आउटलाइन आपको ड्रॉ करना है, फ्री हैंड भी आप कर सकते हैं या आप ग्रिड मेथड से भी फेस का आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हैं या आप उसको भी मेज़र करके भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो अब ये जो लाइन हम टाने थे दो लाइन स्केल से कि उसके बाहर आई ना जाए, तो उसे हम मिटा देंगे और उसे बहुत अच्छे से मिटाना है, क्योंकि उस अगर हाथ से आपका थोड़ा गंदा हो जाता है तो फिर वो ड्राइंग ख़राब हो जाएगा, देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो अब हम लिप्स ड्रॉ करेंगे। तो लिप्स भी आपको उसी तरह मेज़र करके करना है जैसे हम आई नोज़ मेज़र करके किए हैं। तो लिप्स को भी आपको मेज़र कर लेना है और मेज़र करने के बाद आपको लिप्स करना है। जो मैं लिप्स पहले से ही मेज़र कर लिया हूँ, तो उसके बाद आपको लिप्स उसका बना देना है। बन जाने के बाद अब हम लोग आउटलाइन ड्रॉ करेंगे। तो आउटलाइन आप फ्री हैंड से भी ड्रॉ कर सकते हैं या ग्रिड मेथड के यूज़ करके भी आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हैं। अगर ग्रिड मेथड का यूज़ करके आप लोग को ड्रॉ करना है तो मैं वीडियो डाला हूँ, आप लोग चेक कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने step by step बताया है। तो यहाँ पे अब आपको आउटलाइन ड्रॉ करना है। तो आउटलाइन आप जैसे जैसे आप जूम करके देखिए, जैसे जैसे आउटलाइन है वैसे आपको ड्रॉ करना है। हो सकता है गलती हो आपसे बहुत बार, तो भी थोड़ा गलती हो तो चलेगा। तो आपको आउटलाइन ड्रॉ कर लेना है जैसे मैं अभी कर रहा हूँ। तो फेस का आउटलाइन हमारा हो चुका है कंप्लीट। अब हम ड्रॉ करेंगे नेक और शोल्डर। तो वो कैसे ड्रॉ करना है, वो बहुत ईजी है, आउटलाइन ही ड्रॉ करना है उसका। तो आप इमेज के हिसाब से तो आउटलाइन आप ड्रॉ कर लीजिए। तो यहाँ हो चुका है हमारा आउटलाइन कंप्लीट। तो अब मैं charcoal pencil के यूज़ करके मैं इसका आईब्रोज को ब्लैक कर दे रहा हूँ। तो आपको सबसे पहले नोटिस करना है कि फेस पे कहाँ कहाँ डार्क एरिया है। तो जहाँ जहाँ डार्क एरिया है आप उसे ग्रेफाइट टेन बी पेंसिल से भी कर सकते हैं, एट बी से भी कर सकते हैं, अगर आपके पास charcoal pencil है तो उससे भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो मेरे पास जैसे charcoal pencil है तो मैं charcoal pencil से ड्रॉ कर ले रहा हूँ। तो मैं पहले आईब्रोज़ को टेन बी से ब्लैक कर दिया हूँ और उसके बाद मैं आई पे आई में मैं पहले देख लूँगा कहाँ कहाँ पे डार्क एरिया है। तो डार्क एरिया जहाँ जहाँ रहेगा तो वहाँ हम ब्लैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं charcoal pencil के यूज़ करके ही मैं आई को ब्लैक कर रहा हूँ।
तो आप फेस को हम सेट कर लेंगे। तो फेस पे मैं यूज़ कर रहा हूँ आउटलाइन का फोर बी पेंसिल, जो आप भी यूज़ कर सकते हैं। और जहाँ जहाँ डार्क एरिया रहेगा हम वहाँ पे six B, eight B, ten B कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट प्रेशर दे के यूज़ करना है। जहाँ पे डार्क एरिया रहेगा वहाँ पे थोड़ा प्रेशर देना पड़ेगा। तो हम अब फेस को अच्छे से सेट कर लेते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाक से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन पे क्लिक कर दे। अगर हमारा कोई भी लेटेस्ट वीडियो आएगा तो नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाएगा। तो thank you so much for watching. अगर आपको इस वीडियो बहुत ही बहुत अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें और एक छोटा सा comment comment बॉक्स में ड्रॉप कर दें। Thank you.